ICS होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो। कोरोना से डरना नहीं, बचना है। बेरोजगारी से बचना नहीं, लड़ना है। अगर बेरोजगारी आपको तंग कर रही है तो अभी nine eight one two zero zero nine six nine six पर कॉल करके जानकारी लीजिए आप कैसे सरकारी नौकरी पा सकते हैं। बेरोजगारी भारत की कितनी बड़ी समस्या है और बेरोजगारी आपके लिए कितनी बड़ी समस्या है। क्या सच में बेरोजगारी का कोई इलाज नहीं है? एक बात बताऊं, बेशरम और कामचोर लोगों की समस्या है बेरोजगारी। जहां हो वहीं से शुरू करो, पढ़ो, सही दिशा में पढ़ो। ICS 11 साल से सरकारी नौकरी की गारंटी दे रहा है। कोरोना ने भले ही देश की रफ्तार रोक दी हो, पर सरकारी नौकरी की तैयारी की नहीं। ICS होमवर्क ऐप पर घर बैठे तैयारी कर सकते हो।
हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। मैं Babita Tyagi, ICS coaching centre के इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। और जैसा कि जितने स्टूडेंट्स जुड़े हैं वो जानते हैं, हम लोगों ने एक नई सीरीज पढ़नी और पढ़ानी स्टार्ट की थी। पढ़नी इसीलिए कहती हूँ क्योंकि मैं भी खुद पढ़ती रहती हूँ। world history के बारे में हमने थोड़ा सा जानने की शुरुआत की थी और दो हफ्ते से हम लगातार पढ़ रहे हैं। पहले हफ्ते में हमने सबसे इम्पॉर्टेंट एक रेवोल्यूशन के बारे में जाना था जिसने कि दुनिया को नए-नए विचारों से अवगत कराया। ये क्रांति थी फ्रांस की, बहुत बड़ी क्रांति। फ्रांस की, अ, इतनी बड़ी क्रांति कि जो आज चैप्टर पढ़ना शुरू करेंगे उस तक भी उसका प्रभाव दिखाई दिया। इनफैक्ट पूरे वर्ल्ड पे, चाहे वो एशियन कंट्रीज थे या यूरोपियन कंट्रीज थे, सब प्रभावित हुए थे फ्रेंच रिवोल्यूशन से, फ्रांसीसी क्रांति से। तो उस क्रांति के बाद उस पूरे, अ, टॉपिक को हमने समझा था कि फ्रांस का स्ट्रक्चर कैसा था, कैसे वहाँ पे राजाओं का राजशाही राजतंत्र था और धीरे-धीरे करके कैसे थर्ड एस्टेट के लोगों ने नॉलेज गेन की, कैसे उन लोगों ने रिवोल्ट किया, फिर कैसे उन्होंने अपना खुद का संविधान लिखा, किस तरह से उनके देश में धीरे-धीरे करके बदलाव आए। फिर एक तरफ देखा कि, अ, छोटे तबके से बिलोंग करने वाले लोगों ने भी राजपाट संभाला, पर जब चीज़ें ठीक नहीं चली तो फिर उन्होंने डि-, अ, डायरेक्टरी बना ली। फिर कैसे नेपोलियन बोनापार्ट का उदय हुआ 1799 में, फिर 1804 में कैसे वो अपने आप को एम्परर घोषित कर देता है। 1815 में वाटरलू की लड़ाई में वो पकड़ा जाता है और उसको फिर निर्वासित कर देते हैं। और फिर किस तरह से 1815 में वापस से बर्बो या बर्बन फैमिली, वो वही राजशाही तंत्र जो लुई, अ, के परिवार का था, दोबारा से देखने में आया। लेकिन इस बार कोई ऐसा ताकतवर राजा नहीं था कि जिसका नाम हिस्ट्री में बहुत अलग तरीके से लिखा या पढ़ा जाता हो।
एक हफ्ता हमने पूरा फ्रेंच रिवॉल्यूशन पे लगाया, बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम के नज़रिए से, उसको पूरे को पढ़ना एनसीईआरटी से एक एक लाइन को समझना बहुत ज़रूरी है। और पढ़ाई बहुत टफ लगती है अगर उसको हम थोड़ा सा पहले से ना हमारे पास बैकग्राउंड हो, इसलिए मैंने पढ़ाया था। फिर अगले हफ्ते हमने पढ़ा था नाजीवाद के बारे में। नाजीवाद एक ऐसा सिस्टम, एक ऐसा स्ट्रक्चर, एक ऐसी विचारधारा जिसने पूरी दुनिया को अंदर तक हिलाकर रख दिया, जब उसके बारे में जो उसने काम किए हिटलर ने, लोगों के साथ कैसा अमानवीय बर्बर व्यवहार उसने किया, कैसे महाध्वंस होलोकॉस्ट की जिसे संज्ञा दी जाती है, और किस तरह से लोगों ने सहा वो सब, और कैसे हिम्मत दिखाई। कुछ लोगों ने उस टाइम में भी कविताएं लिखी, कुछ लोगों ने उस टाइम में भी लेख लिखे, और न जाने कितने लोगों ने डायरियाँ और इस तरह की चीज़ें लिख लिख के तहखानों के अंदर दबा दी ताकि आने वाली पीढ़ियों को पता चले कि क्या कुछ बुरा करके वो बर्बर आदमी अपने एरिया में से लोगों को बर्बाद करने के लिए जीनोसाइड का कैसे उसने प्रयोग किया। और दुनिया कुछ सीखे कि अगर जब नेगेटिव दौर में इस तरह के लोग हावी हो रहे होते हैं तो उस टाइम पे जनता की क्या जिम्मेवारी है। एक मैंने एक कविता पढ़ के सुनाई थी, उम्मीद करती हूँ आपने सुनी होगी, और उसको थोड़ा समझने की भी ज़रूरत है। वो मैंने एनसीईआरटी से ऐसी की ऐसी उठा के पढ़ दी थी, उस टाइम के एक चर्च के पादरी ने, प्रीस्ट ने वो कविता लिखी थी। तो ये दो टॉपिक मैंने आपको करा दिए हैं। नाइन्थ क्लास की एनसीईआरटी के टॉपिक हैं। कई बच्चे पूछते हैं कहाँ से पढ़ाते हो, कहाँ से, तो एनसीईआरटी नेशनल लेवल पे काउंसिल है जो एजुकेशन रिसर्च एंड ट्रेनिंग का काम करती है, और देश के लगभग सभी स्कूल में नौवीं दसवीं में एनसीईआरटी को ही फॉलो करते हैं या टीचर्स पढ़ाते हैं। तो एनसीईआरटी की किताबों को टारगेट करके मैं पढ़ा रही हूँ, जिसमें से नौवीं दसवीं पढ़नी है, क्योंकि आठवीं तक का इतिहास तो आप उठा के वैसे ही समझ लेते हैं, वो अपने आप ही, वो सारा है भी इंडियन। लेकिन नाइन्थ से world history की शुरुआत होती है, और world history सच में टफ है, अगर पहली बार पढ़ते हैं ना तो कुछ भी समझ में नहीं आता। इनफैक्ट ये हिंदी में लिखी किताब भी ना एनसीईआरटी की सिर पे से जाती है कि पता नहीं क्या है, इसको बहुत डिटेल में समझ के फिर पढ़ना, जब आप देखेंगे ना, पढ़ेंगे तो आपको लगेगा हाँ फिर आसान है, हैं कहानियाँ, कुछ नहीं है, हमारे जैसे ही लोग थे। लेकिन समय समय पर जहाँ जहाँ जिस देश की जनता ने कुछ भी अच्छा किया उनसे हमें भी सीख लेनी चाहिए कि अगर देश में कोई भी दिक्कत हो, और ये एक दिन की एक साल की कहानी नहीं होती, ये बदलाव ये परिवर्तन सालों साल सदियों सदियों चलते रहते हैं। 1789 की फ्रांस की क्रांति आज 2022 में भी दुनिया पढ़ रही है, दुनिया पढ़ती है, जानती है। कारण उसमें जो चीज़ें थी वो आज भी परिस्थितियां बहुत सारे देशों में हैं और लोगों को उनके लिए लड़ना भी पड़ता है और आगे भी आना पड़ता है। चलिए आज तीसरा टॉपिक शुरू करते हैं। वैसे तो मैं सोच रही थी क्लास टेंथ पहले पढ़ाऊं, लेकिन बहुत सारे लोगों ने कहा नहीं नाइन्थ का सेकंड चैप्टर सबसे टफ है, वो पढ़ा दीजिए। तो वो टॉपिक आज शुरू करेंगे, Socialism in Europe, यूरोप में समाजवाद, और उसको सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो रहेगा वो पढ़ने में रहेगा हमारा Russian Revolution, जिसको कह लीजिए कि मेन जिसके ऊपर फोकस दिया जाएगा या जिसको हम समझने और समझाने में मैं कोशिश करूंगी पूरा कि आपको बहुत ढंग से समझ में आए, क्योंकि Russian Revolution ने दुनिया में एक नई विचारधारा को जन्म दिया। देखिए हिटलर का नाजीवाद पढ़ाने का औचित्य ये था कि आप समझ पाएं कि अगर हिटलर अपने देश पे हावी हो रहा था तो लोग कहाँ गलती कर गए थे, क्यों हिटलर इतना हावी हो पाया, लोग कहाँ पे उसको रोक सकते थे, कहाँ जनता को जाग जाना चाहिए था, कहाँ जनता को आंख बंद करके उसकी बातें नहीं माननी चाहिए थी। इसीलिए हिस्ट्री पढ़ी जाती है कि जो गलतियां हुई वो गलतियां फिर ना हो, हमें पता हो कि उस टाइम पर क्या गलतियां रह गई थी, या फ्रेंच रिवोल्यूशन में क्या अच्छाई थी, लोगों ने क्या बेहतर किया और किस स्टेज पे आके लोगों ने कैसे डिसीजंस लिए, उनको हम भी अपनी लाइफ में सीख भी लें और उतार भी लें। आज की क्रांति जो हम पढ़ना शुरू कर रहे हैं, Socialism in Europe, ये दो पार्ट में है। नाइन्थ क्लास का ये चैप्टर सेकंड चैप्टर है और ये दो हिस्सों में बटा है। दो हिस्सों से मेरा मतलब है इसके टॉपिक का, का जो नाम है ना, देखो यहीं से देखो, Socialism in Europe. एक तो ये भाई विचारधारा, सोशलिज्म आप जानते हैं, एक विचारधारा मान लीजिए, एक सेट ऑफ आइडियाज, स्ट्रक्चर। जैसे नाजीवाद एक विचारधारा थी ना, एक आदमी का uh, काम करने का तरीका था, ऐसे ही सोशलिज्म भी एक विचारधारा है, एक आइडियोलॉजी है जिसपे बहुत सारे पढ़े लिखे लोगों ने अपने अपने विचार दिए और उन विचारों को फिर लोगों ने समझ के, सीख के अपनी सोसाइटी में उतार लिया। सब लोगों ने कार्ल मार्क्स का नाम सुना होगा, बहुत बड़ा नाम है कार्ल मार्क्स, सच में बहुत रिस्पेक्टेड आदमी थे और आगे डिटेल से उनके बारे में बात करेंगे। यहाँ एक पिक्चर जो आपको दिख रही है ये कार्ल मार्क्स की है। कार्ल मार्क्स के अलावा बहुत लोगों ने काम किया है सोशलिज्म के विचार पर, पर कुछ लोग होते हैं जिनका नाम और जिनका काम दोनों फेमस हो जाते हैं, तो उनमें उस हिसाब से अगर देखें तो कार्ल मार्क्स को आप सबसे ऊपर रखते हैं जब आप सोशलिज्म की बात करते हैं। और लोग भी, ऐसा नहीं औरों ने काम नहीं किया, इनसे पहले भी इस पे काम हुआ था, लेकिन एक मेन जिसको आप कहें कि भाई दुनिया के सामने एक तस्वीर के रूप में खड़ा कर दिया, तो वो विचारों को जो शब्दों के रूप में उकेरा था और दुनिया तक अपनी बात को सही सधे हुए तरीके से पहुंचाया था, वो हस्ती थे कार्ल मार्क्स। तो इसका पहला पोर्शन है इस चैप्टर का Socialism in Europe. इसमें पूरे यूरोप की बात करेंगे और उन कंडीशंस की बात करेंगे कि क्या जरूरत पड़ी समाजवाद को लाने की, या विचार कहाँ से आया समाजवाद की, क्या आ, इस पूरी दुनिया में यूरोपियन कंट्रीज को क्या जरूरत पड़ गई थी, जबकि हम जानते हैं कि यूरोपियन कल्चर तो हमेशा से कैपिटलिस्ट रहा था, वहां तो हमेशा से पूंजीवादी लोगों का दबदबा रहा था, लेकिन अब हम देखेंगे कि यूरोप में कैसे सोशलिज्म आया। एक पार्ट। दूसरा पार्ट देखिए एंड करके, ये एनसीईआरटी की हेडिंग है, इसी का पार्ट है the Russian revolution. Russian revolution इसलिए पढ़ी जाती है क्योंकि समाजवाद का पर्याय माना जाता है रशियन या रूसी क्रांति को। जब भी कभी समाजवाद की परिकल्पना आप करते हैं तो आपके दिमाग में सबसे पहला थॉट आता है, जैसे नाजीवाद की कल्पना करते हैं तो नाजीवाद में हिटलर का नाम सबसे पहले आता है, फांसीवाद में बेनिटो मुसोलिनी का नाम आता है, ऐसे ही समाजवाद में सबसे पहला उभरता नाम आपके दिमाग में रूसी क्रांति से जुड़े लोगों का आता है, जिसमें फिर अलग अलग दलों के बारे में हम आगे जाके पढ़ेंगे, अलग अलग लोगों के बारे में। पर ये क्योंकि सबसे बड़ा चेहरा दिमाग में पहली पिक्चर इन्हीं की उभरती है, इसलिए इनको पिक्चराइज किया गया है यहाँ, socialism in Europe and the Russian revolution. ठीक है, चलिए आज एक इंट्रोडक्शन मान लीजिए, और इंट्रोडक्शन जिसकी समझ में आ गया उसको बाकी जो आगे का भाग होता है ना वो बहुत आसान दिखता है। तो इस पे ध्यान से फोकस रखना। आज हम एक बेस तैयार करेंगे अपना कि है क्या सोशलिज्म और सोशलिज्म तक क्यों पहुंची चीजें, क्या जरूरत पड़ गई सोशलिज्म की। इसको फिर से जोड़ूंगी मैं, एनसीईआरटी ने भी जैसा पढ़ाया एग्जैक्टली मैं आपको सारी बातें क्लियर कर दूंगी। आप इसके बाद एनसीईआरटी पढ़ेंगे तो आपको हर लाइन समझ में आएगी। ये शुरुआत करते हैं, नाम तो ले रहे हैं कि रूस में समाजवाद, ये सॉरी यूरोप में, सबसे पहले यूरोप में Socialism in Europe, socialism कहां पर? In Europe. इस सोशलिज्म से पहले ही आपको चैप्टर में समझाते हैं, फ्रेंच रिवॉल्यूशन को दोबारा से उठा के लाते हैं, उसके कुछ कारण हैं, मैं बात करूंगी। हम सब जानते हैं, इसलिए मैंने पहले फ्रेंच रिवॉल्यूशन पढ़ाई थी। फ्रेंच रिवॉल्यूशन कहाँ हुई थी? फ्रांस में हुई थी, तभी तो उसका नाम फ्रांसीसी क्रांति है। और फ्रांस में जो राजा रहा करता था, राजशाही जिनका राजतंत्र चला आ रहा था, लुई सिक्सटीन्थ आपको याद होगा। लुई फोर्टीन्थ हमने थोड़ा सा पढ़ा था, द ग्रेट मोनार्क कहलाता था। लुई फिफ्टींथ के टाइम में कैसे सप्तवर्षीय युद्ध में इनका बहुत पैसा बर्बाद हो गया। लुई सिक्सटीन्थ बीस साल की छोटी सी एज में राजपाट की गद्दी संभालने बैठा, लेकिन उसे खाली खजाना मिला और उस खजाने को भरने के चक्कर में उसने वो टैक्स बढ़ाए और टैक्स बढ़ाने का विरोध करते हुए वहां पूरी क्रांति को हमने देखा था। और किस तरह फिर थर्ड एस्टेट के लोगों ने इकट्ठे होकर अपना नेशनल असेंबली बना ली, अपना संविधान जो है पूरा लिखा, फिर राजा को भी झुका लिया और फाइनल स्टेज पे आके राजा को भी सरेआम मौत के घाट उतार दिया गया था। ये सारी कहानी आप जानते हैं। फ्रेंच रिवोल्यूशन का जिक्र यहाँ इसलिए नहीं कर रही कि ये राजा की कहानी, इसलिए कर रही हूँ क्योंकि इस रिवोल्यूशन ने दुनिया को तीन नए शब्द बता दिए थे। क्या क्या थे ये? समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व। ये पता नहीं कितनी बार क्वेश्चन आ चुका है। समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व या फ्रेटर्निटी या भाईचारा, कुछ भी कह लीजिए, बंधुत्व। ये तीन विचार हैं। समानता मतलब इक्वालिटी, हर इंसान समान है, वो अमीर है, गरीब है, जेंडर की बात करें, किसी भी रिलीजन की बात करें, हर आदमी समान है। स्वतंत्रता का मतलब हर इंसान को, इंडिविजुअल को राइट्स मिलने चाहिए, उसको आज़ादी मिलनी चाहिए, उसको ये स्वतंत्रता होनी चाहिए कि वो अपने जीवन को अपने हिसाब से जी सके। हाँ, इतना ध्यान रखे कि सोशल वैल्यूज़ के अकॉर्डिंग उसका जीवन हो। मर्जी का मतलब ये नहीं कि आप सोसाइटी में जो चीज़ें मान्य नहीं है उनके अकॉर्डिंग अपना जीवन जिएंगे, वो गलत है। और तीसरा बंधुत्व कि भाई सब लोग एक हैं, भाईचारे की भावना को आगे बढ़ाएं। तो ये तीन शब्द समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व का नारा दिया था फ्रेंच रिवोल्यूशन ने 1789 में, जिसमें वो बास्तील की जेल तोड़ी गई थी।
ये विचार दुनिया के लिए नए थे, क्योंकि अब तक के इतिहास में हमने क्या देखा था, 1789 से पहले पूरे यूरोप के कल्चर में आप उठा के देख लीजिए, कहीं डेमोक्रेसी या कहीं पे इक्वालिटी की बातें ही नहीं होती थी। लगभग समाज का, हर समाज का एक ढांचा था और उस समाज में तीन स्तर पे लोग मिलते थे। सबसे ऊपर हर जगह क्लर्जी या चर्च से जुड़े लोग माने जाते थे। और आप जानते हैं इसका भी बंटवारा था, चर्च में भी विचारधाराएं अलग अलग थी, प्रोटेस्टेंट अलग बात थी और जो अपना वो दूसरे वाले लोग थे कैथोलिक वाले, उनकी विचारधारा, लेकिन उनकी इज्जत थी। हर सोसाइटी में यूरोप के किसी भी कंट्री को आप उठा के पढ़ेंगे तो आप देखेंगे सबसे ज्यादा नंबर वन जो सबसे ऊपर आते थे आ, समाज के तबकों में, वो चर्च को बिलोंग करने वाले क्लर्जी क्लास थी। दूसरे जो लोग थे ये आ, जिसमें राजतंत्र से जुड़े लोग थे, जिनको हम कहते थे भाई ये थोड़े से नोबिलिटी के लोग हैं, तो नोबेल्स जो थे वो सेकेंड लेवल पे गिने जाते थे, नोबिलिटी पूरी इसमें आती थी। और थर्ड लेवल पे आते थे आम आदमी, जिसमें कि किसान भी थे, पेजेंट्स भी थे, जिसमें कि मर्चेंट्स भी थे, जिसमें बिजनेस करने वाले लोग भी थे, जिसमें लैंडलेस लेबर भी था, जिसमें गरीब लोग भी थे, जिसमें ये मान लीजिए कि जो समाज का सबसे बड़ा तबका था ना वो ये था, लेकिन ये सबसे ज्यादा नीचे गिने जाते थे और इनमें भी फिर आगे आगे जाके बहुत ज्यादा डिवीजन था। तो ये पूरे यूरोप का स्ट्रक्चर था कि नंबर वन पे क्लर्जी रहेगा, जो चर्च से जुड़े लोग हैं इनको तो लोग भगवान की तरह पूजते थे। फिर जो नोबिलिटी है इनकी भी बहुत रिस्पेक्ट थी, ये तरह तरह के टैक्सेस इकट्ठे करते थे नोबिलिटी वाले भी और चर्च वाले भी। इस बहुत पुरानी चली आ रही व्यवस्था में राजशाही व्यवस्था थी, भाई जिसका जो राजा है उसी का बेटा फिर राजा बनेगा, फिर उसी का बेटा राजा। लुई के परिवार में आपने क्या पढ़ा था, सबके नाम में तो लुई था, बस वन टू थ्री फोर करके इनकी रैंकिंग बढ़ती गई थी, यानी राजतंत्र का बोलबाला था। इस टाइम पर जब यहाँ ये सब चल रहा था तभी इसको चुनौती दी थी इस थर्ड एस्टेट वालों ने। याद है ना इन थर्ड एस्टेट वालों ने कैसे बाइकआउट किया था, 600 लोगों ने अपना नया संविधान बनाएंगे और हम नहीं मानते और हम रिप्रेजेंटेटिव हैं अपने देश के। तो उन उस क्रांति के बाद पूरे दुनिया में आसपास के लोगों को पता चला कि समानता, इक्वालिटी नाम की चीज होती है। जैसे जब तक आपको किसी चीज के बारे में पता नहीं है ना, आपके मन में उसके प्रति इच्छा भी पैदा नहीं होगी। फॉर एग्जाम्पल हम देखें भाई अब आईफोन थर्टीन आ गया, थर्टीन ही चल रहा है सबसे नया, शायद थर्टीन है, तो थर्टीन के फीचर्स आपको अगर पता चले तो आपको लगता है यार ऐसे ऐसे फीचर्स होने चाहिए। अब मुझे और आपको नहीं पता आईफोन फोर्टीन में क्या आएगा, ये किसी को पता थोड़ी था कि चार्जर भी नहीं देंगे आईफोन थर्टीन में। तो जो चीजें नई नई आती रहती है ना, उनके बारे में आइडियाज लोगों के दिमाग में बनते रहते हैं। जो चीज नहीं है एग्जिस्टेंस में उसके बारे में कौन सोचेगा। तो आप ये देखो, जब तक ये समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व का नारा था ही नहीं तो किसी ने सोचा भी नहीं, जैसा चला आ रहा है सदियों से चलता रहा। लेकिन जब ये नारे आए, जब ये शब्द आए, तो लोगों के दिमाग में विचार भी आए। आज आप समझ पाते हैं ना कि टच स्क्रीन क्या होता है, आईपैड क्या होता है, आईफोन क्या होता है, एंड्रॉयड फोन में क्या है, आईफोन में क्या डिफरेंस है, आपको सब पता है। एलसीडी एलईडी में क्या डिफरेंस है, यूट्यूब पे टीवी, इस पे एलईडी पे आप कैसे चला सकते हैं, ये सब चीज़ें आप इसलिए समझ, सुन के समझ पा रहे हैं क्योंकि आप इन सब चीज़ों के बारे में जानते हैं या आपने सुन लिया। कोई ऐसी बात जैसे आज से 20 साल पहले, मैं, मुझे ध्यान है जब हम छोटे थे ना तो ये बातें होती थी कि एक ऐसा समय आएगा जब आदमी फ़ोन में दिखा करेंगे। तो मैं बहुत, मैं शायद सिक्स सेवन्थ में थी, तो पता है मैं क्या इमेजिन करती थी, हमारे टाइम में वो वाले फ़ोन थे ना पुराने वाले, जिसको हेलो हेलो करके वैसे सुनते थे, तो मैं सोचती थी कि इस गोल गोल सी जगह पे आदमी का फोटो कैसे दिखेगा, क्योंकि मैंने कभी, मैंने क्या उस टाइम के किसी भी इंसान ने, ये मोबाइल तो भैया अब की देन है ना, और आप ये देखो मोबाइल में भी वो वाला ज़माना जब वो, वो हैंडसेट था, वो भारी भरकम सा नोकिया, पता नहीं कौन कौन से नंबर से, उसमें वो वन टू थ्री दबाते थे हम, तब भी हमारे दिमाग में ये नहीं था कि इंसान कैसे दिखेगा। आज आप देखिए व्हाट्सएप कॉल हो जाती हैं, तो ये जो चीज़ें ना जब ये आ जाती हैं तब इनके ऊपर लोगों के दिमाग में विचार आते हैं। जैसे ये आइडियाज़ आने के बाद ही तो लोगों के विचार बनते हैं, तो ऐसे ही समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व के आइडिया फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने दिया और अब दुनिया में उसको लेके विचार बनने लग गए। तो इस तरह धीरे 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 करके लोगों ने नई नई चीज़ें जान ली, और जब लोग नई नई चीज़ें जानेंगे तो फिर वो डिमांड करेंगे अपने अपने देश में। अब जब तक लोगों को इक्वालिटी का, समानता का मतलब ही नहीं पता था, तो वो ये मान लेते थे कि हम पैदा ही गरीब के घर में हुए हैं, हम तीसरे स्टेट में हैं, हमें ऐसे ही जीवन काटना है। उन्होंने कभी कहा ही नहीं कि हमें इक्वालिटी की बात करनी है या सोचनी है, दिमाग में ही नहीं आई। लेकिन जब कुछ पढ़े लिखे लोगों ने चैलेंज किया व्यवस्था को, उन्होंने कहा इक्वालिटी होनी चाहिए, तो फिर लोगों को लगने लगा हाँ। अब आप इसको अपने देश से समझो, बी आर अंबेडकर जी ने जब ये कॉन्सेप्ट नया नया कहा कि भाई एस सी और एस टी और ओबीसी और ये जितने भी हैं ब्राह्मण, ये सब बराबर होंगे, तो उस टाइम के लोगों को धक्का लगा कि ऐसे कैसे बराबर होंगे। लेकिन आज आप देखिए जो हमसे अगली पीढ़ी है ना, जो बच्चे आज पाँच सात साल के हैं, उन लोगों को जात पात और धर्म के बारे में ज़्यादा नॉलेज ही नहीं रही। कारण धीरे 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 वो चीज़ें यूजलेस मानने लग गए लोग। अब उतना काम नहीं पड़ता ना उन चीज़ों का। जब तक सोसाइटी में उन चीज़ों की ज़रूरत थी तो पीढ़ी दर पीढ़ी ये बातें बताती गए थे लोग, हमारे पूर्वज या जो हमारे बड़े बुजुर्ग थे। अब धीरे धीरे इन चीज़ों की इंपॉर्टेंस खत्म हो रही है, लोग शहरीकरण की तरफ भाग रहे हैं, शहरों में जाते हैं, अपना वहीं आशियाना बना लेते हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता उनके ऊपर जो रहता है वो एस सी एस टी है या उनके नीचे या जिससे उन्होंने मकान किराए पे लिया वो किस धर्म का है, किस जात पात का। तो चीज़ों की इंपॉर्टेंस खत्म होती जा रही है। पहले लोग एक गाँव में रहा करते थे तो संगठन होता, होता था, फिर एक जैसे लोग थे, एक जैसा कल्चर, एक जैसा खान पान, अब सब चीज़ें बदल गई। अब बच्चे पढ़ लिख के, माँ बाप कहीं गाँव में है तो बच्चा कहीं अमेरिका पहुंच गया, कहीं ऑस्ट्रेलिया, उन चीज़ों की उतनी इंपॉर्टेंस नहीं रही। तो ऐसे धीरे धीरे करके नए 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 नई चीज़ों की ज़रूरत पड़ती जाती है, आवश्यकता पड़ती जाती है और नई नई चीज़ों का आविष्कार होता रहता है। ऐसे ही ये नए शब्द थे दुनिया के लिए, और अब दुनिया धीरे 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 इनके बारे में अपने अपने देश में बात करने लग गई। जब ये बात करने लग गए तो तीन तरह की विचारधाराएं बड़े लेवल पे डेवलप हुई। इस फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने पूरे वर्ल्ड में, खासकर यूरोप में, तीन तरह की कैटेगरी के लोग ज्यादा देखने में आए। अब ये तीन कैटेगरी क्या है? पहली कैटेगरी के लोग हैं जिनको आप कहते हैं लिबरल्स। आपने ये शब्द सुना होगा, लिबरल। कई बार बच्चे कहते हैं भाई हमारे घर में तो बहुत लिबर्टी है, है ना भाई, बहुत लिबर्टी मतलब आज़ादी, बहुत ज़्यादा फ्रीडम है।
एक काइंड ऑफ फ्रीडम। तो लिबरल फैमिली क्या होती है, जो बच्चों को आज़ादी देती है कि भाई जैसा मन करे पढ़ो, जो मन करे अपना लाइफ बनाओ, ये होती है लिबरल परिवार। लिबर्टी में भी थोड़ी सी बाउंडेशंस रखनी पड़ती हैं। लिबर्टी का मतलब ये नहीं होता कि जैसा आप चाहें वैसा करें, इसमें भी कंडीशंस होती हैं। तो लिबरल जो विचारधारा के लोग थे ना, इन लोगों ने क्या कहा, इन्होंने कहा भाई हमें आज़ाद ख्यालों के, और हमें ऐसा लगता है, ये लोग हैं कौन एक्चुअली में, ये लोग जो तीसरी कैटेगरी थी ना, क्लर्जी नोबिलिटी के अलावा जो हर समाज में तीन तीन कैटेगरी लगभग हुआ करती थी, जो तीसरी कैटेगरी के थोड़े से वेल ऑफ लोग थे, जिनमें बिग बिजनेसमैन, ट्रेडर्स, मर्चेंट्स आते थे, वो मान लीजिए उनकी पीढ़ियां आगे बढ़ रही हैं और उनको फिर एक जैसे एक सोच, एक विचारधारा वो आगे बढ़ा रहे हैं, जिनको एक नाम दे दिया भाई ये लिबरल लोग हैं। लिबरल्स क्या कहते हैं, लिबरल्स की कुछ कंडीशंस हैं। जैसे ये कहते हैं कि ऑल रिलीजन्स आर इक्वल, सब धर्म बराबर हैं, जितने रिलीजन्स हैं। आप सब जानते हैं पहले हम, सिर्फ हम नहीं, पूरा यूरोप भी रिलीजन्स में बहुत ज़्यादा डिवाइडेड था। जैसे एक धर्म के प्रति लोगों की आस्था बहुत ज़्यादा थी और दूसरे को ख़त्म करना। मैंने हिटलर की कहानी में आपको क्या समझाया था, भाई जीसस क्राइस्ट को मारा था ज्यूज ने, ऐसी विचारधारा लोगों में फैली हुई थी और इसी के कारण जीसस क्राइस्ट के हत्यारों के रूप में ज्यूज को देखा जाता था। और इसीलिए जब डिक्टेटर बना था हिटलर, तो इसने ज्यूज को देखो कैसे बुरी तरह से सफाया करवाया था। यानी धर्म जो था ना वो प्रोमिनेंट फीचर था सोसाइटी का, धर्म सर्वोपरि रखते थे लोग। तो इन्होंने कहा भाई ऑल रिलीजन्स आर इक्वल, सब बराबर है। इसका मतलब ये खुले दिमाग के हैं और ये सब रिलीजन्स को बराबरी पर रखते हैं। ये एक विचारधारा है, एक आदमी नहीं है, विचारधारा है। बहुत लोग इसके साथ समर्थन में उतर आए कि हाँ भाई ठीक कह रहे हैं, सारे रिलीजन बराबर हैं, कैथोलिक्स भी ठीक हैं, प्रोटेस्टेंट भी ठीक हैं, जितने धर्म ये जानते थे उस टाइम पर ये ठीक है, सब धर्म बराबर हैं, ये सोच रहे हैं एक विचारधारा के लोग। दूसरा ये कहते हैं <clears throat> कि लिबरल है ना, तो जैसी आज चीजें हैं ना, ऐसी ऐसी बातें इन्होंने उस टाइम पर की। इन्होंने कहा इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए देश में, वो राजशाही नहीं, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव, यानी हमारा जो हेड हो उसको हम चुने भाई। राजतंत्र हमें नहीं पसंद, राजतंत्र हमें समझ में नहीं आता। राजा ठीक है, लायक है, बना रहे, कल को उसका लड़का अगर उतना लायक नहीं है तो वो क्यों राजा बनेगा? राजा अगर काबिल है तो चलेगा, लेकिन राजा की औलाद अगर नाकाबिल है और उसको हम राजा बना के बैठ जाए तो हम तो बेवकूफ़ कहलाएंगे। उन्होंने कहा हमें ये समझ नहीं आती बात और हमें ऐसा लगता है कि इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव होने चाहिए। अच्छी बात है, इसका मतलब ये उस टाइम में सोचते थे कि जो रिप्रेजेंटेटिव हो, हेड हो, वो चुना हुआ हो। तो इससे पता चलता है लिबरल हो गए हैं, ये दिमाग से खुल गया इनका दिमाग। तीसरा ये कहते थे किसी की मर्जी से चीजें ना हो, जुडिशरी का सिस्टम हो, पूरा पूरा जुडिशरी का सिस्टम हो और जो फ्री हो। जैसे हम आज कहते हैं ना कि जुडिशरी फ्री होनी चाहिए, किसी के दबाव में ना हो अपनी न्यायपालिका, ऐसे ये कहते थे न्यायपालिका का सिस्टम फ्री होना चाहिए, किसी ऑफिशियल या किसी नोबिलिटी के दबाव में ना हो वो। तो जो रिप्रेजेंटेटिव हो वो इलेक्टेड हो, किसी के दबाव में जुडिशरी ना हो, और एक क्या था, रिलीजन सारे इक्वल हो। अच्छी बात है, तो सारी चीजें बड़ी पॉजिटिव हैं। इन्होंने कहा ये सब कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन एक कमी थी इनमें। क्या? इन्होंने कहा वोट डालने का अधिकार सिर्फ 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 उन लोगों को हो जिनके पास प्रॉपर्टी है। यहाँ ये चूक गए थोड़े से, जैसे इक्वालिटी की बात से ये थोड़ा सा पीछे हटते नजर आए। इक्वालिटी तो सबके लिए बराबर होनी चाहिए ना। इन्होंने कहा सिर्फ वोट वो डालेगा जो प्रॉपर्टी का मालिक होगा, प्रॉपर्टीड मैन, यानी जिनके पास जमीन जायदाद संपत्ति है, सिर्फ वही लोग वोट डालने के अधिकारी हैं। यहाँ आके थोड़ा सा हमें लगता है यार डेमोक्रेसी का तो भैया तुम पीछे हट गए हो, क्योंकि डेमोक्रेसी तो कहती है हर एक को बराबर का वोट। ये तो औरतों को तो छोड़ दो, औरतों को तो इन्होंने नाम ही नहीं लिया, ये तो कहते हैं आदमियों में भी वोट डालने का अधिकार सिर्फ किसको मिलेगा, जिनके पास प्रॉपर्टी। अब मैं इसका कारण बताती हूँ आपको ऐसा क्यों है, क्योंकि जितने लोग लिबरल विचारधारा को आगे बढ़ा रहे थे ना, ये ज्यादातर लोग वो थे जो थर्ड एस्टेट के थोड़े से रिच स्ट्रेटा के लोग थे। तो ये खुद रिच थे, इनकी परवरिश अच्छे घरों में हुई थी, तो इनको लगता था कि ठीक है सब जगह हम बराबरी कर देंगे, लेकिन जब वोट डालने के अधिकार की बात आएगी तो जिनके पास प्रॉपर्टी नहीं है, जो लैंडलेस लेबर है, सर्वेंट्स हैं या इस तरह के लोग हैं, स्लेव्स हैं, इनको वोट नहीं डालना चाहिए। इस विचारधारा से हमें थोड़ा सा लगता है कि ये डेमोक्रेसी से काफी दूर खड़े हो गए जाके, और सब कुछ अच्छा था, जुडिशरी है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, रिलीजन्स इक्वल हैं, ये तो सारी बड़ी अच्छी बातें हैं, लेकिन ये इनका ड्रॉबैक है कि वोटिंग राइट ये सिर्फ किसको देने वाले थे, जो प्रॉपर्टी जिसके हाथ में है। अब सबके तो हाथ में प्रॉपर्टी नहीं होती ना, तो इसका मतलब तो इनके आ, समाज में गरीब आदमी की कोई इंपॉर्टेंस ही नहीं है। वैसे ये कह रहे हैं कि हम लिबरल हैं, पर चलो कुछ चीज़ें पॉजिटिव हैं जो हमें याद रखनी है। एक विचारधारा, बहुत लोग इनके साथ आके खड़े हो कि भाई ठीक कह रहे हैं लिबरल, बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। इसी के पैरेलल एक विचारधारा और आई जिनको हम कहते हैं रेडिकल्स। रेडिकल्स होते हैं जो तुरंत से चेंज चाहते हैं, आमूल परिवर्तन, भाई तुरंत चेंज लाओ। पता चल गया कि फ्रांस की क्रांति में ऐसा हुआ तो तुरंत अपने देश को, अपनी व्यवस्था को बदल लो। लेकिन चेंज इतनी जल्दी नहीं आते, चेंज आने में आपको व्यवस्था को बदलने में टाइम लगता है। व्यवस्था ऐसे नहीं होता मैंने आज सोची और कल बदल गई, कई बार तो सदियों सदियां बीत जाती हैं व्यवस्था को बदलने में। तो रेडिकल्स में था एक तो जल्दी बहुत चाहते थे चेंज, जिसकी की पॉसिबिलिटी कम थी, लेकिन इनमें कुछ अच्छाइयाँ भी थी। अच्छाइयाँ क्या थी इनमें? इनमें सबसे पहली अच्छाई थी ये इक्वल वोटिंग राइट सबके लिए कहते थे। ये कहते थे हमारे लिए गरीब अमीर मैटर ही नहीं करता, हर आदमी बराबर है। तो हम ये नहीं कहते कि प्रॉपर्टी वाले को। एक्चुअल में क्या था, रेडिकल्स जो लोग थे ना, ये उस तीसरी कैटेगरी के गरीब और थोड़े से ठीक ठाक से पढ़े लिखे लोग थे, मतलब बहुत रिच नहीं थे। जैसे हमने देखा कि लिबरल लोग कौन थे, जब चेंज की बात करूंगी ना मैं, तो आप ये मानना क्लर्जी वाले चेंज लाके खुश नहीं होंगे, नोबिलिटी कभी चेंज लाके, क्योंकि वो तो भैया राजा हैं, वो क्यों सोचेंगे कि दुनिया बदले, वो तो चाहेंगे जैसे हम राजपाट चला रहे हैं ऐसे ही चलता रहे। चेंज हमेशा दुखी होने वाला आदमी लाता है, जो राजशाही अंदाज में जी रहा है वो क्यों बदलेगा समाज। तो जो ये रेडिकल्स और जो ये लिबरल्स है ना, ये थर्ड कैटेगरी के लोगों में से निकलेंगे। वही चाहते हैं दुनिया बदले, वही चाहते हैं बराबरी की बात हो, लेकिन उनमें भी जो अमीर हैं वो वैसे तो सबको बराबरी की पर रखते हैं, लेकिन जब वोटिंग राइट है तो औरतों को तो भाई भूल जाओ, आदमी सिर्फ वो आना जिनके पास प्रॉपर्टी हो, बिना प्रॉपर्टी के आदमी वोट मत डालने आना। इससे दिख गया ना कि वो लोग थोड़े से अमीर थे इसलिए अमीरों को इंपॉर्टेंस ज्यादा देते थे।
अब इस थर्ड कैटेगरी के उनसे थोड़े से गरीब लोग थे जो दूसरी विचारधारा को आगे बढ़ा रहे हैं, जिनको क्या कह रहे हैं हम, रेडिकल्स। ये आमूल परिवर्तनवादी, तुरंत एकदम से चेंज चाहने वाले, ये कहते थे हमारे लिए सब बराबर है। और अब इनको अगर ये कहेंगे आदमियों को वोटिंग राइट दो सबको, तो औरतों को पीछे छोड़ दिया, तो फिर लोग कहेंगे तुम भी गलत हो। तो इन्होंने कहा सबको यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज, सुना है वर्ड आपने, सार्वभौमिक मताधिकार। इनका कहना था सबको मत डालने का अधिकार दो, औरत आदमी ऐसी, मतलब जो भी इनके देश में रहे होंगे, प्रॉपर्टी नॉन प्रॉपर्टी, सबको अधिकार दो। तो एक तरह से देखें तो इनमें ये बहुत अच्छा गुण है, ये सबकी बराबरी की बात करते हैं, ये एक पॉजिटिव पॉइंट था। इक्वल वोटिंग राइट, आदमी औरत बराबर, ये अच्छी बात है। लेकिन इन्होंने पता है क्या कहा, इन्होंने कहा भैया ये जो रूल का सिस्टम है ना, ये कहते थे प्रॉपर्टी हो लोगों के पास पर्सनल, लेकिन कुछ हाथों में प्रॉपर्टी ना रह जाए, क्योंकि मैंने आपको बताया थोड़े से कंपैरेटिवली गरीब तबके के लोग थे। तो इन्होंने कहा हम मना नहीं कर रहे, ऐसा नहीं कि प्रॉपर्टी ना हो, लोगों की अपनी पर्सनल प्रॉपर्टी हो, पर्सनल प्रॉपर्टी कोई भी रख सकता है, हम मना नहीं करते, लेकिन ऐसा ना हो कि प्रॉपर्टी चंद लोगों के हाथ में सिमट के रह जाए, यानी प्रॉपर्टी में लोगों का भी हक होना चाहिए, चंद लोग ही सारी प्रॉपर्टी के मालिक ना बने। तो ये तो अच्छी बात थी, ठीक था, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन ये चेंज को ना बहुत स्पीड से लाना चाहते थे और सोसाइटी के चेंज एक दिन दो दिन में नहीं आते, तो ये कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमी थी और इन लोगों को पेशेंटली काम करने की ज़रूरत थी। फिर भी एक विचारधारा थी तो लोग इसके साथ भी खड़े हो गए। लिबरल्स और रेडिकल्स लगभग सेम हैं, बस थोड़ा सा अंतर है। लिबरल वाले थोड़े से रिच स्ट्रेटा के लोग हैं, तो वो वोटिंग राइट सिर्फ किसको देना चाहते हैं, जिनके पास प्रॉपर्टी है। वो औरतों को तो बिल्कुल पीछे, वो बिना प्रॉपर्टी वाले आदमियों को भी पीछे कर रहे हैं, जबकि रेडिकल्स चाहते हैं कि आदमी औरत गरीब अमीर सब बराबर हों। तो ये क्या कहते हैं कि प्रॉपर्टी कुछ लोगों के हाथ में ना सिमट के रहे, प्रॉपर्टी का सेंट्रलाइजेशन ना हो। ठीक है, तो ये दो विचारधारा है, दोनों अच्छी विचारधारा है, दोनों से समाज में परिवर्तन आ सकता है। एक तीसरी विचारधारा है जिसका नाम है कंजर्वेटिव्स। इसको भी ध्यान से सुनो। कई बार ये भी सुना होगा ना, उसकी फैमिली बड़ी कंजर्वेटिव है, ऐसे लोग यूज करते हैं। कंजर्वेटिव फैमिली है रूढ़ीवादी, पुरानी चीज़ों को ही चलाते रहें चलाते रहें चला। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोई मान लीजिए कोई घर में कोई लड़की भाई अपनी फ्रेंड्स के साथ मूवी देखने जाना चाहती है, बारहवीं पास कर गई है, तो वो आ, उस अपनी माता जी से कहती है अम्मी मैं देखा हूँ मूवी, तो उसकी माँ कहती है नहीं ऐसे मूवी देखने नहीं जाना है, हमारे घर में आज तक कोई लड़की नहीं गई। तो वो जाके अपनी फ्रेंड्स को कहेगी तो उसकी फ्रेंड्स हंड्रेड परसेंट यार तेरी फैमिली बड़ी कंजर्वेटिव है। कंजर्वेटिव का मतलब वो रूढ़ीवादी कि हमारे घर में आज तक कोई लड़की मूवी देखने नहीं गई, तू क्या करेगी मूवी देख के। तो इस तरह की पुरानी सोच जिनकी थी, जो चला आ रहा है उसी को चलाते रहो, बदलाव की जरूरत नहीं है, इसे कहते हैं कंजर्वेटिव सोच। देखिए पुरानी सब चीज़ें खराब नहीं होती, पुरानी कुछ चीज़ें बहुत अच्छी हैं। और अगर मैं इंडिया को उठा के कहूँ तो संस्कार की जो चीज़ें चली आ रही हैं चली आ रही हैं वो आज भी अच्छी हैं, लेकिन संस्कार अगर बेड़ियों में जकड़ जाते हैं ना तब जाके दिक्कत आती है। संस्कार कभी गलत नहीं होते। हम आज भी ये चाहते हैं कि हमारी जो आने वाली पीढ़ियां हैं उनमें संस्कार हों, वो बड़ों की रिस्पेक्ट करें, वो चीज़ों को एनालाइज करने की पावर अपने में डेवलप करें और लाइफ को बहुत क्विक डिसीजन के साथ ना कि भाई ये ठीक है ठीक है दुनिया ऐसा करती है, ऐसे नहीं। संस्कार हमेशा पीढ़ी दर पीढ़ी आगे बढ़ने चाहिए, लेकिन रीति रिवाज अगर किसी के पैरों के बंधन की तरह बेड़ियों के रूप में काम करते हैं तो फिर वो टूट जाने चाहिए, यानी समय के साथ बदलना भी जरूरी है। कंजर्वेटिव्स पहले कहते थे कुछ मत बदलो। ये क्यों कहेंगे कुछ बदलो? क्योंकि ये तो राजशाही परिवार थे, ये तो डायनेस्टी के रूलर्स थे। भाई लुई पहले ने राज किया, लुई सोलवा क्यों कहेगा कुछ भी बदलो? लुई सोलहवें से पहले पंद्रह उसी के तो बाप दादा परदादा और पड़ पड़ परदादा रहे होंगे, तो ये तो चाहते थे चीजें जैसी हैं वैसी ही बदलें। बदलाव हमेशा वो चाहते हैं जो दुखी होते हैं, जो खुश है वो क्यों बदलाव चाहेगा? वो तो चाहेगा यही चीज चलती रहे। लेकिन फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने दुनिया भर के कंजर्वेटिव विचारधारा वाले लोगों को एक बात समझा दी कि भैया चेंज तो होगा, सोसाइटी में हमेशा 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 एक जैसी चीज नहीं चलनी, परिवर्तन अवश्यम भावी है, यानी परिवर्तन तो होकर रहेगा, कोई भी चीज परमानेंट नहीं है, परिवर्तन परमानेंट होगा, मतलब होता रहेगा होता रहेगा होता रहेगा, कभी खत्म नहीं होगा। तो कंजर्वेटिव्स को एक बात समझ में आ गई आफ्टर फ्रेंच रिवॉल्यूशन कि चेंज तो आएगा। तो इन्होंने सोचा यार अब यूं सीधे यूं कहना चेंज नहीं करना तो बेवकूफ़ी है, चेंज तो आएगा। लेकिन इन्होंने बड़ी समझदारी से कहा हम चेंज को मना नहीं करते, चेंज ले आओ, लेकिन चेंज बहुत ग्रेजुअल, मतलब धीरे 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 परिवर्तन लाओ, लेकिन धीरे धीरे समाज की वैल्यूज में, समाज के काम धाम के तरीके में, समाज के सिस्टम को बदलो। ये नहीं रेडिकल्स की तरह कल पता चला आज समाज बदल देंगे, ये तरीका गलत है। इनका मानना था चेंजेस अगर ज़रूरी हैं तो लाओ, और लाने हैं चेंजेस तो उसके लिए आप लोग मेंटली फिजिकली पूरी तरह से प्रिपेयर हो और चेंजेस को धीरे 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 लाया जाए। एक बात। दूसरी बात ये कहते थे कि भैया तुम चेंज ले आना, तुम दुनिया बदल देना, मना नहीं कर रहे, दुनिया तो बदलेगी, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में सब कुछ बदला, लेकिन हमेशा अपने पास्ट की रिस्पेक्ट करना। ये इन्होंने कहा कि हमेशा अपने पास्ट की रिस्पेक्ट करना, क्योंकि पास्ट में ये राजा थे ना, इनके पूर्वज राजा थे, तो पास्ट की रिस्पेक्ट करो, मतलब ये मत भूलना कि भी कि हम, हमारा खानदान तुम, अ, जो है, अ, देश के राजा रहे हैं। तो पास्ट की वैल्यूज़ की, पास्ट के पुराने राजाओं के, पास्ट की सब चीज़ों की रिस्पेक्ट करना, चेंज ले आना, लेकिन चेंज ग्रेजुअली लाना, एक दिन में या, अ, दस दिन में चेंज लाने की कोशिश मत करना। और ये चाहते थे कि जो चेंज ज़रूरी हो सिर्फ वही लाए जाए। तो अब तीन तरह की विचारधाराएं, या आदमी नहीं है विचारधाराएं हैं। कुछ लोगों ने कहा लिबरल्स ठीक है, वो लिबरल्स के साथ चल पड़े। कुछ ने कहा रेडिकल्स ठीक हैं। इन दोनों में मेजर अंतर याद है तुम्हें क्या था? रेडिकल्स क्या कहते थे, औरतें भी वोट डालने के अधिकारी हैं और गरीब आदमी भी। लिबरल्स हर तरह से लिबर्टी देते थे, जुडिशरी बनाओ, रिप्रेजेंटेटिव चुना हुआ होना चाहिए, लेकिन ये कहते थे कि औरतें और बिना प्रॉपर्टी के आदमियों को वोट डालने का अधिकार मत दो। ये कहते थे रेडिकल्स, मेजोरिटी की बात मानो, औरत आदमी सब बराबर हैं, इनमें और इनमें बहुत ज्यादा अंतर नहीं है, लेकिन वोटिंग राइट में दोनों बिल्कुल अलग खड़े थे। छत्तीस का आंकड़ा कि वो कहते हैं दो अधिकार, वो कहते हैं मत दो। इन दोनों की बातों से कौन असहमत थे? कंजर्वेटिव्स, जिनका मानना था चीजें जैसी चल रही हैं चलने दो, बहुत जरूरत पड़े तो बदलो, और बदलो तो बहुत धीरे धीरे सोसाइटी को बदलो, और पुराने पास्ट की हमेशा रिस्पेक्ट करो। इन लोगों को लगता था चीजें जरूरत है तो अभी बदल डालो। ठीक है, बहुत टफ है ये तीन विचारधाराएं, अगर तुम नहीं समझोगे, पढ़ोगे ना तुम किताब से तो तुम्हें बहुत आसान लगेगा। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है तीनों का। इसके बाद अगली हेडिंग है industrial society and social change, दूसरा topic industrial society and social change. इसका मतलब हिंदी में कहें तो औद्योगिक, इंडस्ट्रियल मतलब औद्योगिक समाज और सामाजिक परिवर्तन। अब ये सब जब हो रहा था इसी दौर में यूरोप में, आप याद करो, अब हम 1800 प्लस में पहुंच गए, मान लो 1815 वाटरलू की लड़ाई के बाद की बात देखते हैं। इस टाइम पे अगर हम देखें तो हमारे यहाँ भी विदेशी पैर पसार रहे थे। अगर हम याद करें सत्रह सौ सत्तावन की प्लासी की लड़ाई, 1764 की बक्सर की लड़ाई याद होगी ना आपको। इस टाइम पे आपके यहाँ फ्रांसीसी और आपके यहाँ डच और आपके यहाँ ये जितने विदेशी लोग थे, पी डी ई डी एफ करके पोर्टुगीज, डेनमार्क वाले, सब पैर पसार रहे थे। पोर्टुगीज का तो खैर अब जाने का टाइम आने वाला था, लेकिन 1815 के बाद के और हेर फेर के आसपास में, खासकर 1820 से अगर मैं 40 की बात करूं तो यूरोप में इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन बहुत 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 बढ़िया रिजल्ट लेकर आया। इस दौर में 1820 से 40, तभी तो फिर एक्सप्लॉयटेशन बढ़ा था हमारी तरफ इन अंग्रेजों का, जब इनके यहाँ इंडस्ट्रीज खड़ी हो गई थी। इस दौर में यूरोप में बाढ़ आ गई थी, इंडस्ट्रीज खड़ी हो गई, पूरे पूरे शहर रूप बदल गए, मतलब ऐसे ऐसे शहर डेवलप कर दिए जहां सिर्फ और सिर्फ इंडस्ट्रीज थी, पूरे इंडस्ट्रियल टाउन डेवलप हो गए। तो अब जहां इंडस्ट्रियल टाउन डेवलप होंगे, जहां बहुत सारी फैक्ट्रीज लगेंगी, तो ये अपना दिमाग थोड़ा यूज करो, वहां अपने आप लोग बाग आ जाएंगे, क्योंकि लोगों को चाहिए होता है काम, रोजगार। और आप देख रहे थे कि फ्रांस में भी कैसे वो थर्ड ग्रेड वाले जो लोग थे वो भागते जाते, कभी कहीं लैंडलेस लेबर देखते, कहीं स्लेव्स देखते थे, पढ़ा था ना हमने। तो ये सब लोग अब उठ उठ के जहां जहां इंडस्ट्रियलाइजेशन दिखाई दिया, जहां जहां बड़े बड़े इंडस्ट्रियल टाउन्स डेवलप हुए कि भाई एक शहर में पचास फैक्ट्री लग गई, कोई कपड़े की, कोई किसी चीज़ की, कोई किसी की, तो क्या हुआ, आसपास के एरियाज से उठ के गरीब लोग, थोड़े बहुत पढ़े लिखे लोग, या जो भाई ये था कि ठीक ठाक है, जिनको अच्छा काम धाम लगता था कि भाई हम पैसा लगा सकते हैं बिजनेस में, तो वहाँ फलां जगह फैक्ट्री लग रही है, चलो हम भी एक फैक्ट्री बना लेते हैं। इस तरह के लोग उठ उठ के और इनके आसपास आके जम गए, तो पूरे शहर के शहर विकसित हो गए। अब यहाँ आने वालों में आदमी भी हैं, औरतें भी हैं, बच्चे भी हैं। भाई इंडस्ट्री जहाँ बड़ी बड़ी डेवलप होंगी तो आप सोचो यहाँ काम मिलेगा ना। अब यहाँ काम होगा तो मान लो ये चार इंडस्ट्री लग गई, एक में कपड़ा बनता है, एक में बर्तन, एक में जूते, एक में कपड़े या कुछ और बनता है, इस तरह का रोज़मर्रा का सामान। तो इसके आसपास यहाँ पे लेबर उठ के आ गया। अब क्योंकि फैक्ट्रियों में तो बहुत बड़ी संख्या में, हज़ारों की संख्या में लेबर चाहिए। अब इस लेबर को यहाँ रहना है तो इनको घर भी चाहिए, तो इनको किराए के मकान चाहिए, इनको पीने का पानी की सुविधा चाहिए, इनको आसपास मार्केट चाहिए, घरेलू सामान भी चाहिए, कहीं इनको जैसे घर का जो चीज़ें हैं सामान, उसके लिए भी तो एक मार्केट डेवलप हो गया यहाँ। तो यहाँ आके बहुत सारे लोगों ने इस तरह की दुकानें बना ली, यहाँ घर बना लिए, छोटी छोटी झोंपड़ियाँ टाइप, मतलब छोटे मोटे टाइप के घर बना डाले इस तरह के। तो ये पूरा एक शहर बन गया। अब यहाँ जो लोग आए ना, इनमें औरतें, बच्चे, जवान सब लोग थे। तो यहाँ पे एकदम से बाढ़ सी आ गई लोगों की, जिस कारण क्या हुआ, इतने सारे लोग अगर उठ उठ के आ जाएंगे गांव से, तो इतने सारे लोगों के लिए रहने के लिए प्रॉपर ना तो घर बने थे, कोई सिस्टमैटिक थोड़ी था कि भाई यहाँ लोग आके बसेंगे और इस तरह से आनन फानन में जल्दी जल्दी में जैसा ऐसा हुआ लोग आते रहे, वो झुग्गी बस्ती टाइप डेवलप होती रही होती रही। अब उसमें ना तो प्रॉपर पानी था, ना वहाँ सैनिटेशन की कोई सुविधा थी। जैसे इतने लोग हैं तो वो आ, कैसे toilet, washroom, bathroom, kitchen, rooms कैसे बनेगा सब कुछ। तो एक ये मान लो बहुत जल्दी जल्दी में जल्दी जल्दी में ऐसे एरियाज डेवलप हो गए जहाँ पे ना प्रॉपर पानी आता था, ना टॉयलेट बाथरूम की सुविधा थी, और एक गंदगी से भरा हुआ आसपास का एरिया जहाँ बदबू रहती थी, बीमारियाँ फैल जाती थी, ऐसा सा माहौल यहाँ डेवलप हो गया। अच्छा, एक चीज़। दूसरी चीज़, ये जो इंडस्ट्रीज खुली थी ना, इनमें से कई तो सीजनल थी, किसी सीजन में काम होता, जैसे मान लीजिए कॉटन कपड़े की, भाई आ, कपास की कोई आ, जो कपड़ा बनता है जिससे वहाँ अपनी इंडस्ट्री है, तो कॉटन पूरे साल थोड़ी कच्चा माल है, तब इतने बड़े लेवल पे काम नहीं था कि पूरे साल इंडस्ट्री। आज इंडस्ट्री पूरे साल चलती है, तब नहीं चलती थी। तो कॉटन इंडस्ट्री में एक खास विशेष मौसम में जब कॉटन आएगा तब कपड़ा बनेगा, उस टाइम पे काम, तो उस टाइम तो लेबर को रख लेते, फिर उनको निकाल देते। तो जब उनको काम मिला तो वो रह लेंगे, लेकिन जब उनको निकालेंगे तो वो कैसे वहाँ के पीने का पानी, वॉशरूम, टॉयलेट, घर की सुविधा को मेंटेन करेंगे, पैसा तो मिल नहीं रहा। तो इससे क्या बड़ी दिक्कत हुई कि लोग वहाँ से अपने गाँव वाँव से उठ के तो आ गए, लेकिन यहाँ आके कुछ खास मौसम में अनएम्प्लॉयमेंट देखते। अच्छा, जब लेबर ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि लेबर सस्ता होगा, तो इन लोगों को दिन में ये पंद्रह पंद्रह घंटे तक काम करते। इतनी खराब कंडीशन, शुरुआती दौर तो बहुत ख़राब देखा, यूरोप कोई सदा से नंबर वन नहीं था। कहते हैं इनके यहाँ पंद्रह पंद्रह घंटे काम करते थे ये लोग, दिन के पंद्रह घंटे काम करना, आप सोचो पंद्रह घंटे चौबीस में से नौ घंटे, जिनमें छः आठ घंटे की नींद भी चाहिए, तो उसको अपने लिए कब टाइम मिला। बहुत ज़्यादा जानवरों की तरह काम करते थे ये लोग, पंद्रह पंद्रह घंटे काम, बहुत थोड़े से पैसे, मिनिमम वेजेस, और कभी भी निकाल दिए जाने का भय, और इतनी ख़राब गंदी हालत में रहना, जिन बस्तियों में ना पानी था ना सैनिटेशन था, और कैसी लाइफ हो गई होगी ना इन लोगों की। लेकिन ये धीरे धीरे करके ये लोग बढ़ते गए, आबादी बढ़ती गई, ये सुविधाएं जो थी ये ना के बराबर थी, और रहना बड़ा ये मान लीजिए असहनीय कंडीशंस में इनको काम करना पड़ता, फिर कोई छुट्टी नहीं, बड़ा बुरा हाल था। तो इन इंडस्ट्रीज में से कुछ लोग वो थे जिन लोगों ने छोटे-छोटे बिजनेस करके पैसा इकट्ठा किया था और अब उन्होंने इंडस्ट्रीज लगा ली थी। ये वही हैं जो रेडिकल्स बन गए थे कुछ, और कुछ लिबरल्स बन गए थे। तो इन लोगों के मन में आया, अब इनके विचार तो अच्छे ही हैं ना, बेसिकली ये आदमी अच्छे हैं, तो इन लोगों के मन में आया यार इन लोगों की ना स्थिति बहुत ख़राब है और हमें कुछ करना चाहिए। एक बात। दूसरी बात इन्होंने सोचा कि हमें प्रॉफिट तब होगा जब हम जिन लोगों से काम ले रहे हैं वो लोग हेल्दी भी हों और एजुकेटेड भी हों। देखो कितना अच्छा विचार है, इसको हमें इंडिया में भी सोचना चाहिए। हेल्दी भी हों और एजुकेटेड भी हों। लेकिन हम इंडियंस इन चीज़ों पे काम नहीं करते। जैसे किसी भी देश की सबसे बड़ी पूंजी क्या होता है, वहाँ का सोना पूंजी नहीं है। सोना तो आपने देखा था कैसे जर्मनी से हड़प लिया था फ्रांस ने, याद होगा ना आपको, जबकि बहुत बढ़िया इसके पास सब कुछ था, कैसे कोयला इसका हड़प लिया था। इन चीज़ों को तो कोई भी चुरा सकता है, विदेशी आके अटैक करके छीन के ले जाएगा तो आप क्या कर लेंगे। सबसे बड़ी पूंजी है इंसान, जिसको हम कहते हैं ह्यूमन रिसोर्स। और ये जो लोग हैं ना जो ये डेवलपमेंट के रास्ते पे चल रहे हैं, इनमें रेडिकल्स और लिबरल्स ने ये बात फील की कि भैया जिन लोगों से हम अपने यहाँ पैसा कमाते हैं, जिन लोगों की मदद से, भाई ये फैक्ट्री वर्कर्स हैं, छोटी छोटी वेजेस पे काम करते हैं, दिन रात हमारे लिए लगे रहते हैं, हमें इनकी दो चीज़ों पे काम करना चाहिए, इनकी एजुकेशन और हेल्थ। तो तुम्हें लगेगा भाई मालिक को क्या फ़ायदा, ऐसी हेल्दी अगर इनके यहाँ आदमी होंगे पढ़े लिखे, बहुत फ़ायदा होता है। जहाँ की पॉपुलेशन आप देखो हेल्थ और एजुकेशन पे काम करती है जिनकी सरकारें, वो देश आगे बढ़ते हैं। और जिस देश की सरकार को ना हेल्थ से मतलब ना एजुकेशन से मतलब, वो देश कभी तरक्की नहीं कर सकता। इस बात को आप अपने दिमाग में बैठा लो। जिस देश को आगे बढ़ना है उस देश को ये दो बेसिक चीजें अपने लोगों को मुहैया करानी पड़ेंगी। और ये बातें मैं देखो कब की बता रही हूँ, उन्नीसवीं शताब्दी के शुरू में रेडिकल्स और लिबरल्स को फील हुआ कि इंडस्ट्रियलाइजेशन ने लोगों का नुकसान भी किया है। ठीक है, एक तरफ पैसा कमा रहे हैं, लेकिन लोगों की हेल्थ और लोगों की एजुकेशन पे हमें काम करना पड़ेगा। और इन दो फैक्टर्स पे अगर हम काम करेंगे ना, तो जो लोग हमारे यहाँ काम करते हैं इनका अपने आप हेल्थ अच्छी रहेगी और इनकी एजुकेशन, तो इनका काम का स्टैंडर्ड बढ़ जाएगा। और ये सच्चाई भी है। अगर आपने कुछ भी, आप देखिए आपके देश में काम पे, आपके यहाँ टीचर्स लगे हैं, इंजीनियर्स लगे हैं, डॉक्टर्स लगे हैं, या कोई भी काम ले लीजिए आप, उसमें अगर लोगों में भ्रष्टाचार है, काम चोरी है, गड़बड़ी करेंगे वो, तो फिर आप देखिए ना देश अपने आप पीछे चला गया। और चाहे कोई कुछ भी करे, चाहे ग्रुप डी का काम करे, अगर वो सफाई कर रहा है ना, तो फिर उसको हंड्रेड परसेंट डेडिकेशन के साथ सफाई करनी है। अगर उसका काम है फाइल को ले जाके एक जगह से दूसरी जगह रखना, तो वो डेडिकेटेड होके काम करे। कोई अफसर है तो अफसरी में डेडिकेटेड होना चाहिए, और कोई अगर ग्रुप डी में लगा है ना, तो ग्रुप डी में भी उसको ये सोच के करना चाहिए कि मैं, ये मेरा काम है और मैं हंड्रेड परसेंट अपना फुल जितना हो सकता है उतना उस काम को बेहतर करूंगा। हमारे इंडिया की सबसे बड़ी दिक्कत क्या है, यहाँ लोग जिस भी काम में है ना उस काम को करके राजी नहीं है। चाहे यहाँ आप ड्राइवर्स की बात कर लो, आप टीचर्स की बात कर लो, डॉक्टर्स की बात कर लो, इंजीनियर्स की बात कर लो, और छोड़ो अपनी बात कर लो, तुम जो भी अब तुम पढ़ने के काम पे हो, जितने लोग मुझे सुन रहे हैं नाइन्टी परसेंट तो बच्चे पढ़ने वाले होंगे, अपने काम के प्रति तुम कितने डेडिकेटेड हो खुद अपने मन से पूछ लो।
जिसका जो काम है ना, अगर वो उसमें डेडिकेटेड नहीं है तो देश कभी तरक्की कर ही नहीं सकता। और ये कहाँ से आता है? ये एजुकेशन से आता है, डिग्री से नहीं, कागज की उस डिग्री से नहीं। एजुकेशन का मतलब होता है लिटरेसी और एजुकेशन दो अलग बातें हैं। ये मैं बहुत बार बोलती हूँ, इन चीज़ों को आपको समझना पड़ेगा। नारे देने से या चिल्लाने से या बगावत करने से देश नहीं बदलेगा। देश को बदलने के लिए आदमियों को एजुकेटेड बनना पड़ेगा। और एजुकेशन का मतलब क्या होता है? चेंज इन बिहेवियर, आपका व्यवहार बदले, आपकी दिमाग, बॉडी, सोल, जितना बेस्ट आप कर सकते हैं ना उतना कीजिए अपने लिए, सिर्फ अपने लिए। तो आप देखेंगे अपने आप देश में सब कुछ बदल जाएगा। लेकिन आप जैसे बहुत सारे लोग होंगे ना, जब सब ये सोचें कि मुझे अपना बेस्ट देना है अपने हर काम में, अगर मैं झाड़ू भी लगा रहा हूँ ना तो मुझे झाड़ू में भी इतना साफ करना है कि कोई आके ये ना कह पाए कि यहाँ झाड़ू नहीं लगी है या यहाँ गंदगी पड़ी हुई है। अगर मैं डॉक्टर हूँ तो मुझे इतना अच्छा पेशेंट का इलाज करना है कि मुझे ये ना कहना पड़े कि तीन दिन बाद फिर आके दिखा देना, जैसा कि हमारे यहाँ करना पड़ता है। जिस चीज़ पे काम करें ना उसको परफेक्शन से करें, ये कोशिश तो करें। इन लोगों ने ये फील किया और इन्होंने कहा हमें अपनी ये जो आबादी है ना जो हमारे यहाँ काम कर रही है, इनकी एजुकेशन और इनकी हेल्थ पे काम करना चाहिए, क्योंकि लॉन्ग रन में जाके ये हमें फ़ायदा देगी। अच्छा, अभी मैंने आपको बताया ये लोग कोई अमीर घरों में पैदा हुए लोग नहीं थे, ना ये नोबिलिटी के लोग थे, ना ये क्लर्जी के लोग थे, ये थे थर्ड स्ट्रेटा को बिलोंग करने वाले। जो लिबरल थे ये थोड़े से अमीर वाले हैं और जो रेडिकल्स हैं थोड़े से नीचे वाले हैं। तो रेडिकल सबकी बराबरी की, मेजोरिटी की बात करते हैं, लिबरल अच्छी बातें करते हैं पर वो फ्रेंचाइज में, एडल्ट फ्रेंचाइज में बराबरी की बात नहीं करते। खैर, इन दोनों ने काम किया और इन दोनों ने, क्योंकि आप खुद देखो नॉर्मल से परिवार से, मिडिल क्लास से उठ के ये लोग अब बड़े-बड़े बिजनेस करने लग गए थे। तो इन लोगों को ये समझ थी, इनमें ये अकल थी कि मेहनत की कीमत होनी चाहिए। देखो जो नॉर्मल आदमी होता है ना, जैसे तुम लोग हो, जितने लोग मुझे सुन रहे हैं लगभग 99% लोग एवरेज होंगे। कोई बहुत बड़ा बिजनेसमैन मुझे क्यों सुनेगा, उसको क्या जरूरत है ये जानने की कि सोशलिज्म क्या था। जो मुझे सुन रहे होंगे वो सब एवरेज परिवारों के लोग होंगे। और एवरेज परिवार में आप सब जानते हैं, अगर मैं सच्चाई कहूँ तो एवरेज परिवार भी गरीब बराबर ही होता है। कोई वो बहुत ऐसा नहीं होता कि आपके घर में चार गाड़ियां खड़ी हैं और आप बड़े घर में रहते हैं, या कोई आपको पढ़ने के लिए बड़े अलग से जगह मिली हुई है और आपका एसी कमरा अलग से है। अगर ऐसा है तो आप बहुत बहुत ब्लेस्ड हैं। अदरवाइज एक नॉर्मल परिवार में क्या होता है, दो तीन कमरे मैक्सिमम होते हैं, उसी में सबको रहना होता है, उसी में खाना पीना सोना, उसी में कोई आपको पर्सनल जगह, आपको पर्सनल कमरा नहीं मिलता। पर्सनल एक स्पेस भी मिल गई ना छोटी सी तो आप ब्लेस्ड हैं, फिर आप लकी मान लीजिए। इंडिया में तो ये हालत है ही, हम सब जानते हैं। इतनी बड़ी आबादी है, इतना कोई अफोर्ड ही नहीं कर पाता अगर शहर में रह रहे हैं तो। गाँव में वैसे सुविधाएं कम होती हैं, बिजली टाइम पे नहीं आएगी, बहुत तरह की दिक्कतें हैं। तो ये लोग जो थे ना, ये एवरेज परिवार से उठे थे, लेकिन मेहनत करते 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 ये बिजनेसमैन बन गए थे। तो ये इस बात को फील करते थे कि मेहनत की कीमत होनी चाहिए, जो मेहनत करे। एक बात, अब सबने कहा यार सब तो मेहनत नहीं कर सकते भाई, सबके अंदर तो ये दिमाग और ये आइडियाज़ नहीं आते ना, सब उतने क्रिएटिव नहीं होते। तो इन्होंने कहा नहीं, हम ये नहीं कह रहे कि सबको इस तरह की मेहनत करनी है, जिनके दिमाग में आइडियाज़ हैं, क्रिएटिव हैं, वो अलग तरह का काम करें, वो एंटरप्रेन्योर बन जाएं, बिजनेस खड़े करें। लेकिन जो गरीब है, जिसका कि आईक्यू लेवल बहुत डेवलप्ड नहीं है, जो बहुत क्रिएटिव नहीं है, वो भूखा ना मरे, उसके रोजगार की जिम्मेदारी हो। जो भी सरकार चला रहा है, चाहे वो मोनार्क है या कोई भी है, या वो डेमोक्रेसी आएगी या इनके अकॉर्डिंग समाज बदलेगा, गरीब को यानी हर हाथ को काम मिले, ये जिम्मेदारी हो। देखो कितनी अच्छी विचारधारा है ये चीज़, मुझे मतलब बहुत पढ़ के अच्छी लगी थी कि जो काबिल हैं उनको काम करने का मौका मिले, वो बिजनेस करें या कुछ भी करें, जो बहुत ज़्यादा काबिल नहीं है काम उसको भी मिले। और तीसरी चीज़, मेहनत की इज्जत करे हर कोई, चाहे वो बिल्कुल लोअर लेवल पे काम कर रहा है, क्योंकि मेहनत तो वो भी कर रहा है ना, अगर वो सफाई भी कर रहा है तो देखो फिजिकल वर्क में मेहनत लगती है, आप खुद भी जानते हैं इस बात को। कोई मेंटल वर्क करे, कोई फिजिकल वर्क करे, रिस्पेक्ट सबकी करो, इंडिविजुअल की रिस्पेक्ट करो। बहुत बढ़िया विचार था ये। और उनको लगता था कि अगर हम अपनी इस आबादी को जो ये हमारे आसपास हैं, इनको एजुकेशन दे दें, इनकी हेल्थ के सिस्टम को सुधार दें, तो फिर हमें जो आने वाली पीढ़ियाँ हैं ना, इनमें हमारा पूरा जो प्रोग्रेस का चार्ट है वो बहुत आगे जाएगा। और ये सच बात भी है, उस चीज़ को फील करके इन लोगों ने काम किया। तो यहाँ तक की कहानी अगर आपकी समझ में आ गई है तो अब इसके बाद कैसे फिर, अब जैसे इन लोगों की बराबरी की बात कर रहे हैं ये, इसी से फिर Socialism का जन्म होगा आगे जाके। अभी तो हम रेडिकल्स, लिबरल्स और कंजर्वेटिव्स पर बैठे हैं, लेकिन कल जब हम कहानी को इससे आगे पढ़ेंगे तो हम जानेंगे कि कैसे ये लिबरल्स और रेडिकल्स के विचार आगे जाके Socialism के लिए पृष्ठभूमि तैयार कर देंगे। और जब ये सब लोग इकट्ठे होंगे तो सब फिर इस बात की डिमांड करेंगे, क्योंकि लोग पढ़ लिख जाएंगे, फिर वो डिमांड करेंगे कि बहुत सारे लोग इस तरह के विचार देंगे कि सिर्फ अमीर लोगों का हक ना हो उत्पादन के साधनों पर, उत्पादन के साधनों पर समाज का हक हो। प्रोडक्शन ऑफ मी, जो मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है ना, जिनसे हम पूरी सोसाइटी में प्रोडक्शन करते हैं, ये किसी एक की बपौती ना हो। जैसे एक परिवार के ही लोगों का इस पे राज ना हो, समाज के लोगों का इस पे राज हो और पूरी सोसाइटी का फायदा हो, प्रॉफिट पूरी सोसाइटी को मिले, सिर्फ उसको नहीं जिसने पैसा लगा दिया और जो अपने घर बैठा रहा, बिजनेस चलता रहा, वर्कर्स काम करते रहे, प्रॉफिट आता रहा, लेकिन वो प्रॉफिट वर्कर्स के पास नहीं गया, वो जेब में गया मोटे लाला जी की में, जिन्होंने घर से बाहर निकल के देखने की जरूरत भी नहीं समझी। इसको अपोज करेंगे अगली जो विचारधारा आएगी और वहां से Socialism की जड़ें जमनी शुरू हो जाएंगी। ठीक है, तो ये Socialism का बैकग्राउंड था कि किस तरह फ्रेंच रिवॉल्यूशन ने विचारधाराओं को जन्म दिया, नए नए आइडियाज लोगों तक पहुंचे, नए शब्दों से लोग अवगत हुए। और जब चीजें पता चलती हैं, अब जैसे आपको पता है जिसने खा रखा है पिज्जा उसको पता है पिज्जा, तो कभी उसका मन कर सकता है कि मैं पिज्जा खाऊं। अलग बात है कुछ लोगों को अच्छा ना लगता हो। आपने गुलाब जामुन चख रखा है, आपको पता है गुलाब जामुन कैसा होता है, कभी आपका बैठे बैठे मन कर सकता है कि गुलाब जामुन खाऊं। सोचो किसी ने गुलाब जामुन खाया ही ना हो तो उसके मन में आएगा ही नहीं कि गुलाब जामुन खाऊं। जिसने जो चीज देख रखी है, जिसको जिस चीज की नॉलेज है, उसी चीज के प्रति तो उसके मन में विचारधारा बनती है ना। तो इसीलिए वर्ल्ड को प्रभावित कर गए ये तीन शब्द, समानता, स्वतंत्रता, बंधुत्व। इन्होंने लोगों के दिमाग में इक्वालिटी के विचार को जन्म दिया और फिर लोगों को लगने लगा कि हमें बराबरी के लिए डिमांड करनी चाहिए। तभी आप देखते हैं वर्ल्ड में कितने बड़े लेवल पे चेंजेस आए, रिवोल्यूशंस हुए। तो आज हमने एक बैकग्राउंड तैयार कर लिया Socialism के ऊपर कि कैसे Socialism आगे जाके बढ़ेगा। ठीक है, उम्मीद करती हूँ ये बैकग्राउंड सबकी समझ में आ गया होगा। इतना आ गया ना तो अब आगे बहुत आसान दिखेगी तुम्हें कहानी।
चलो तीसरे टॉपिक की आज शुरुआत कर दी हमने। इस हफ्ते में तीसरे टॉपिक को पूरा करेंगे और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नाइन्थ क्लास के बहुत सारे बच्चे, मैंने आज मैं गांव में भी ट्यूशन पढ़ा के आई तो मैंने उनको कहा था कि तुम वहाँ से सुन लेना। आज मैंने उनको रिवाइज कराया था हिटलर की पूरी कहानी, तो नाइन्थ के बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल है। कॉम्पिटिटिव पेपरों में बहुत आते हैं इनके ऊपर क्वेश्चन। चलिए चलते चलते मैं थोड़ी सी जानकारी अपने बारे में दे दूँ। ICS होमवर्क ऐप, ये हमारा एप्लीकेशन है जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप पे आपको जितनी भी गवर्नमेंट जॉब्स हैं इन सब की तैयारी कराई जाती है। H S C, H S S C, S S C, teaching, D triple S B के थ्रू जितने एग्जाम्स होते हैं, यूपी के, राजस्थान के, हरियाणा के, बिहार के, एमपी के, छत्तीसगढ़ के, झारखंड के, मतलब नॉर्थ ईस्ट जो हिंदी स्पोकन स्टेट्स हैं, इन सब के जितने एग्जाम्स होते हैं स्टेट लेवल पे, इन सब की तैयारी कराई जाती है। ठीक है, इसमें सभी सब्जेक्ट्स जो जो मेन हैं, जैसे Hindi, English, maths, reasoning, GK, computer, current affairs, और अगर टीचिंग है तो चाइल्ड डेवलपमेंट, साइकोलॉजी है, ये सब पढ़ाया जाता है। स्टेट की जीके भी पढ़ाई जाती है, जैसे हरियाणा है तो Haryana GK, UP GK, Bihar GK, Chhattisgarh GK, Jharkhand GK, सारी जीके, राजस्थान जीके वगैरह। इसमें वन ईयर की फ़ी इस टाइम पे थ्री थाउजेंड रुपी है। ये ऐप की फ़ी है और इसमें आपकी सभी गवर्नमेंट जॉब्स की तैयारी हो सकती है। आपको इससे जुड़ी कोई भी जानकारी लेनी हो तो मैं आपको दो नंबर दे देती हूँ, नब्बे तिरपन सौ बीस चालीस, एक नंबर ये है, और एक अट्ठानवे बारह सौ छियानवे छियानवे। किसी भी तरह की कोई भी जानकारी आप इस पे ले सकते हैं। बार बार बच्चे मैसेज करते हैं कि मैम आप क्या पढ़ाओगे, तो मेरे कुछ सब्जेक्ट्स हैं मैं वो पढ़ाती हूँ। मैं इस पे आपको हिस्ट्री पढ़ाऊंगी, हिस्ट्री के तीनों पार्ट्स, प्राचीन काल, मध्यकाल और आधुनिक काल, और मैं इस पे world history करा दूंगी आपको। world history तो खैर मैं यहाँ भी पूरी कराऊंगी। हिस्ट्री हो गई, world history हो गई, पॉलिटिकल साइंस मैं पढ़ाती हूँ और हरियाणा जीके, ये मेरे सब्जेक्ट हैं जिनके ऊपर मैं काम करती हूँ। ठीक है, जब एग्जाम आता है ना तो एग्जाम टाइम पे थोड़ा सा करंट अफेयर्स में पढ़ा देती हूँ, मुझे अच्छा लगता है उस टाइम पे, लगता है कि चलते चलते बच्चों को थोड़ा सा पता चल जाए। जब बिल्कुल एग्जाम सिर पे होता है तो कई बार मैं हिंदी की कुछ क्लासेस ले लेती हूँ कि भाई चलते चलते, वैसे हिंदी के सर अलग है, करंट अफेयर्स के सर भी अलग है, लेकिन मैं खुद भी जब जॉब की तैयारी कर रही थी और मैंने आपको बताया था मैं दिल्ली में जब गवर्नमेंट स्कूल में टीचर थी तो उस दौर में मैं फील करती थी कि कुछ चीज़ें ना चलते चलते भी पढ़ लेनी चाहिए, वो कहीं ना कहीं आपको फ़ायदा दे जाती हैं। तो एग्जाम से एक हफ्ता भर पहले मैं अपने यहाँ सेंटर में तो ऐसा ही करती हूँ कि इंपॉर्टेंट चीज़ें बच्चों को करा देती हूँ, तो उससे क्या होता है, एक अपनी मेरी सेटिस्फेक्शन कि चलो इन केस आ गया तो बच्चों के नंबर ना कटें, और बच्चों को भी थोड़ा सा होता है भाई साल भर की चीज़ें चलती रहती हैं, फिर लास्ट में वो समअप होकर थोड़ा आसान दिखने लगता है। बाकी मेन सब्जेक्ट मेरे ये हैं जो मैं पढ़ाती हूँ। ठीक है, किसी भी तरह की कोई भी जानकारी हो तो ये दो नंबर हैं। वन ईयर की फ़ी थ्री है। किताबें आपको पढ़नी पड़ेंगी, अपने ऊपर टाइम भी देना पड़ेगा, जितना हो सके अपने ऊपर टाइम दो। जब जितने लोग मुझे सुन रहे हैं, अगर आप 18 से 27 के बीच में हैं तो सबसे बेस्ट टाइम है ये लाइफ का, अपनी लाइफ को सेट करने में सबसे बढ़िया टाइम। अपनी लाइफ को सेट करके ही आप अपनी मनमर्जी की ज़िंदगी जी सकते हैं। अपने ऊपर टाइम, पैसा, सब चीज़ें इन्वेस्ट करनी पड़ती हैं। आप सोचो कि बैठे बैठाए मेरा कुछ होगा तो नहीं होगा। आपको नौकरी चाहिए तो आपको अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट देनी पड़ेगी, टाइम की भी और पैसे की भी। बाकी पढ़ना हर किसी को पड़ता है, मेहनत हर किसी को करनी पड़ती है। खुश रहिए, पॉजिटिव रहिए, खूब पढ़िए, जितना हो सके टाइम को यूटिलाइज कीजिए। और अब तो सुनने में आ रहा है कि जल्दी ही सारा सिस्टम वापस से ट्रैक पे आ जाएगा, स्कूल्स खुल जाएंगे, तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि स्कूल के बच्चे भी बहुत पिछड़ गए हैं। अब हम ट्यूशन्स पे बच्चों को पढ़ाते हैं ना, तो मैं कई बार देखती हूँ इतना बुरा हाल है बच्चों का। दसवीं क्लास के बच्चों को नौवीं बिल्कुल ब्लैंक है, गलती उनकी नहीं है, वो नौवीं क्लास में कभी स्कूल ही नहीं गए, दसवीं क्लास में भी स्कूल जाने का मौका नहीं मिला। आप देखो नौवीं दसवीं में विश्व इतिहास का इंट्रोडक्शन होता है और बच्चों ने कभी ये क्लासेस ही नहीं ली, तो उनका नुकसान तो हुआ ही हुआ है, जो कि समझ में नहीं आएगा, बड़े होकर समझ में आएगा। तो अब अगर चीज़ें खुल जाती हैं जल्दी ही, उम्मीद जिसकी है कि चारों तरफ अब पॉजिटिव चीज़ें आने लग गई हैं और अब केसेस भी ठीक ठाक लग रहा है कि हाँ ढलान पर हैं, विद गॉड्स ग्रेस किसी को कुछ हुआ भी नहीं है, तो अब ठीक ठाक सी चीज़ें चल रही हैं और ओमिक्रॉन उतना भयानक भी नहीं है। तो खुश रहिए, आबाद रहिए, पढ़ते रहिए और ये समय हाथ से मत जाने दीजिए, इसको यूटिलाइज कीजिए। इस टाइम में भी ये सोचिए कि मैं रोज़ इंप्रूवमेंट कैसे करूँ। कोई भी स्टूडेंट जो तैयारी कर रहा है नौकरी की, उसको रोज़ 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 इंप्रूवमेंट करना होता है, एकदम से भाग दौड़ के कभी नौकरी नहीं मिलती। नौकरी जैसे रेडिकल्स जो होते हैं ना, जो रेडिकल वाली विचारधारा की तुरंत तुरंत वाली बात नहीं है, आप धीरे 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 चीज़ें सीखते रहिए। एक टाइम ऐसा आएगा जब आपको सारी चीज़ें आती मिलेंगी और फिर नौकरी लगना आपके लिए आसान हो जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू, गुड नाइट। एक और इम्पॉर्टेंट बात, मैं आ, अब जैसे चैनल चल रहा है, बहुत सारी चीज़ें मैंने पढ़ा रखी हैं। मेरी पहली वीडियो जो 10 मिलियन क्रॉस कर गई है, मेरे लिए बहुत खुशी की बात है, क्योंकि हर टीचर एक टारगेट रखता है ना कि भाई इतना हो जाए तो बड़ा अच्छा रहेगा। तो मेरी पहली वीडियो है जो 10 मिलियन क्रॉस कर गई है। कल कल नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्मदिन था 23 जनवरी को, और कल ही वो 10 मिलियन क्रॉस कर गई। बी आर अंबेडकर जी के ऊपर वीडियो थी वो, जो मैंने लास्ट ईयर बनाई थी, जब लॉकडाउन लगा हुआ था ना, उस दौर में मैंने वो वीडियो बनाई थी और उसको बहुत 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 लोगों ने प्यार दिया, बहुत सारे उस पर लाइक्स आए और बहुत सारे कमेंट्स आए, और ये पहली वीडियो है जो 10 मिलियन क्रॉस कर गई। लाइन में तो कई सारी हैं, थ्री फोर फोर पॉइंट प्लस भी हो गई हैं, लेकिन ये वीडियो बहुत कम टाइम में 10 मिलियन क्रॉस कर गई। तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का, क्योंकि YouTube तो बेसिकली वही बात होती है कि जब देखा जाएगा तभी वो आगे बढ़ेगा। तो जितने लोग चैनल को देखते हैं, पसंद करते हैं, उन सभी का दिल से धन्यवाद, क्योंकि आ, बच्चे होंगे तो ही टीचर्स आगे बढ़ पाएंगे। टीचर अकेला क्या करेगा? अब मान लीजिए मैं यहाँ आके पढ़ाऊँ और कोई पढ़ता ही ना हो, कोई व्यू ही ना हो, तो फिर मुझे लगेगा यार मैं क्यों टाइम ख़राब कर रही हूँ। मैंने आपको बार बार कहा, एक टीचर जब मेहनत करता है टफ सब्जेक्ट पे, तो वो एक क्लास के लिए पाँच से छः घंटे मिनिमम लगाता है। सब टीचर जो चाहते हैं ना दिल से अच्छा पढ़ाएं, उनको इतना टाइम देना पड़ता है। ये कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं कि मैं आई यहाँ और एक घंटा बोल के चली गई। मुझे इस टॉपिक पर अब जो कल पढ़ाना है उस पर पाँच से छः घंटे तैयार करना पड़ेगा, जबकि मेरे तैयार हैं ये टॉपिक। मैंने पिछला पूरा साल नाइन टेंथ पढ़ाई है, मेरी खुद की बेटी भी नाइन्थ में है, लेकिन बहुत सारी चीज़ें एक्स्ट्रा इकट्ठी करनी पड़ती हैं। टीचर के पास जब सौ बात होती है ना, तब वो क्लास में पचास बताता है, फिर उस पचास में से बच्चे तक दस ही पहुंचती हैं, बच्चे को याद दस ही रहती है। तो इसीलिए ज्ञान बहुत ज़्यादा देख के कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो तुम तक पहुँचे और तुम्हें याद रह जाएँ, कैसे वो कहानी की तरह पिरो के मैं ऐसे प्रेजेंट करूँ ताकि तुम्हारे दिमाग में वो बैठ जाएँ, ये मेरी कोशिश रहती है। इसलिए हर क्लास पे कई कई घंटे की मेहनत होती है। बहुत बार बच्चे कहते हैं मैम हमेशा क्लास लेते रहो, तो क्लास हमेशा लेते रहने में यही तो दिक्कत है कि रोज़ के पाँच छः घंटे निकालना हमेशा पॉसिबल नहीं होता। पर फिर भी मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको यूट्यूब पे पढ़ा रखी हैं। हरियाणा जीके का एक बड़ा पोर्शन यूट्यूब पे है, पॉलिटिकल साइंस का पूरा एक बेस जिसको बोलते हैं ना, लगभग उन्नीस बीस क्लासेस हैं, अगर कोई वो कर लेगा तो फिर उसको पॉलिटिकल को समझने में दिक्कत नहीं आनी। मॉडर्न हिस्ट्री मैंने खुद पढ़ा रखी है सारी, ये तीन चीज़ें मैंने बहुत अच्छे ढंग से कवर करा रखी हैं। तो अगर किसी को पढ़ना है ना, कोई ये कहता है भाई मेरे पास पैसे नहीं है, तो उसके पास यूट्यूब पे अथाह भंडार है, पता नहीं कितने टीचर्स ने कितना बढ़िया पढ़ा रखा है। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि अपनी माली हालत कैसी है और क्या आपकी लाइफ का टारगेट है। मेहनत हर तरह से करनी पड़ती है बच्चे को। ये बहाना कि मैं गरीब हूँ, ये आप कितने दिन चला लेंगे? फाइनली जवाब आपको अपने आप को देना है कि आपने क्या किया जब आपके पास टाइम था। आप गरीब हैं तब भी आप समय निकाल के पढ़ सकते हैं, कोई भी पढ़ सकता है, आजकल तो संसाधन इतने हैं। चलिए आज के लिए बहुत बहुत शुक्रिया सभी का। इसके लिए एक तो टेन मिलियन के लिए, और एक यही कि भाई अपना पढ़ते रहो, जुड़ते रहो और जितना हो सके अपने ऊपर काम करो, क्योंकि जितना अपने ऊपर काम करोगे उतना फिर दुनिया में तुम्हारा नाम खड़ा होगा। ठीक है, थैंक यू, गुड नाइट।